जहिंद किसान साथियो जहिंद नर्शरी के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है साथियो आज रवीवार का दिन है 14 जनवरी 2024 है आज हमारा जो ये एपल है ये हम हर जो छुट्टी वाला दिन होता है क्योंकि वर्किंग डे में तो हम कोरियर करते हैं और ये सब पोधे हम उखाड रहे हैं इसी तरह का काम हमारे हर रवीवार को होता है काफी किसान कोमेंट्स करते हैं कि पोधे के हाइट क्या होगी किस तरह का पोधा आप खुद त्यार कर रहे हो या ला रहे हो क्या कुछ पर करिया है यह हमारा नर्सरी का फिल्ड है, मैं भिवाडी जिला अलवर राज्थान से हूँ, जयप्पूर मेरे से 200 किलो मेटर, चंदीगड चार्सो किलो मेटर, दिल्ली 80 किलो मेटर, गुड़गावा 35 किलो मेटर, लखनव 500 किलो मेटर. यानि कि आप अगर जैहिंदे नर्सरी भिवाड़ी लिखेंगे गूगल पे यूटूब पे कही ना कहीं तो आपको लोकेशन का लिंक भी मिल जाएगा अब बात करते हैं पोधों की साथियों सेव के पोधे हैं जो लो चिलिंग वराइटी है उसके अंदर अन्ना हर्मन डॉर्षेट माइकल यह कुछ वराइटिया है जो परचिलित है अन्ना डॉर्षेट हर्मन यह ओरिजिनल अधिकतर लोगों के पास उपलब भी नहीं है क्यों तो यह एक विश्वास की बात है कि आप कहां से ले रहो किस वराइटी का पोधा ले रहो अगर नकली चला गया तो आप उसमें पानी देते रहो या चिलिंग टंपरेचर का जो हिमाचल में करीब 70 वराइटी रनिंग में है कस्मीर में हिमाचल अगर उस वराइटी की कटिं उसरा पोधे किस तरह के होते हैं रूट स्टोक क्या होता है शीडलिंग क्या होता है शीडलिंग वह होता है कि जी हमने शेव का बीज हो लगाया एक साल हमने बढ़ा किया उसके उपर फिर फिर यह ग्राफ्ट किया ग्राफ्ट करने के बाद हमने उसको जमीन में लगाया औ और फिर एक साल बाद जो बेड़ेंके वह एक साल का ग्राफ्टिंग Tudo VIDA. एस से बाद त्यास त्जीव कलचर已經 कलचरus? त्शीव कलचर होता है जिसे यह का तफोदे हमारे ति्शीय कलचर से के है आपको जड़ें कर दिखाता है यह जो रूट है, जडे हैं यह Tissue Culture M7 Root Stoke की है यह जो नीचे का भाग है, यह ग्राफ्टिंग है, यह नीचे का भाग है, यह root Stoke है और वह भी Tissue Culture Tissue Culture का Root Stoke में यह फर्क होता है कि इसकी जडे हैं वह काफी बारिक-ारिक बारिक होती और भहुत से होती है सीडलिंग में मोटी मोटी जड़े मिलती है मैं टिशु कल्चर के पोधे की खाशित बताता हूँ कि ये पोधा रूट स्टोक पे अलग अलग होते हैं जैसे M27, M9, M111, M106 तो ये इस तरह के अलग-अलग रूट स्टोक होते हैं कुछ Ginevay series उनके भी रूट स्टोक हैं तो ये कम हाइट में आते हैं जल्दी फूटिंग पे आते हैं क्वाल्टी का फूट देते हैं दूसरा सीडलिंग के जो हमारे ये पोधे हैं ये सीडलिंग के हैं ये सीडलिंग वाले पोधे हैं इसका क्या है कि हाइट ज्यादा लेते हैं, थोड़ा लेट फूरूटिंग देते हैं, लेकिन ये पोधा सस्ता मिलता है, ये वात इसके अंदर है, अब आपको दिखाता हूँ, सीडलिंग में रूट स्टोक में फर्क क्या है, आप ये जो हमारे पोधे हैं, ये इस एरिये में अभी सिडलिंग का ये पोधा है, आपको में ये हमारा पूरा ही रूट स्टोक का है, अब नजदीक से देखे आप इधर से आके, इस टीशू कलचर है, रूट स्टोक, जो जड़े देख रहे हैं आपको ये टीशू कलचर है, और ये शीडलिंग, अधिकतर लोगों से पैस ॥. यह जड़े हो, अगर हम इस पोदेका देखे तो यह देखो जड़ों का इसमें गुच्छा होता है इसमें बिल्कुलल से जड़े हैं आप कोई भी उठा करें यह देखे और इनके अंदर यह इस तरह की जड़े है यह सारा सीडलिंग है और यह देखो मैं और रूट स्टोक दिखाता हूं यह रूट स्टोक है तो जड़ों का पोधों का मिक्स होने का चांशी नहीं है अलग अलग है यह हमने लैब से खरीद के यहां त्यार करके क्योंकि हमारे होट क्लाइमेट है तो पोधा कहीं भी लगेगा तो नर्वस नहीं होगा और वो जल्दी ही ग्रोथ पे आएगा अब जो आप यह पोधा देख रहे हो हमारा यह अभी हम उखाड रहे हैं क्योंकि आज हमारा कोरियर तो होगा नी कल से फिर कोरियर स्टार्ट हो जाएगा तो यह सारे पोधे हम फिर कोरियर कर देंगे अब हाइट देखो आप पोधो की यह इतनी हाइट के पोधे हैं लेकिन इतना बड़ा कोरियर में जा नहीं सकता अब होता क्या है यह देखे आप इधर से यह पोधा हमने करीब 60% उपर का हिस्सा हटा दिया यह देखें यह इतने बड़े जो थे इस से जुड़े हुए यह यह तो हमने हटाई दे हैं यह देखे ऐसे कटाई होती है हर रोज उखाड़ राहे है हर रविवार उखाड़ रहे हम इनमको और फिर एनमको भीज रहे ये देखें इस तरह यह सारा ए έχει कट होता है जैसे जैसे उखटता जा रहा है वैसे वैसे इसको काटते जा रहे है अन्य था अगर नहीं काटेंगे तो जो पोधे की हाइट है वो यह हाइट के पोधे मिलेंगे आपको तो कोई नर्सरी पे आता है तो हम उनको इसी तरह का सीधा पोधा बड़ा ही दे देते लेकिन अगर क करते हैं तो हम इनको यहां से काटते हैं क्योंकि बड़ा कोरियर फ्लाइट में या मैनिवली जाता है तो अलाउड नहीं है तो यह देखें इन पोधों की हाइट जो भी किसान साथ ही इनके ओर्डर करना चाहते हैं वह हमारे दिये हुए इन नंबरों पर वाट्सप कर सकते है एक वराइटी का पांच दो वराइटी मिला के दस इससे कम का हम ओर्डर सुविकार नहीं करते हमारे काफी इसमें वराइटी हैं करीब 55 तरे के पोधे सेल कर रहे हैं और वो सभी पोधे आप उनका प्राइज भी देखने के लिए और वराइटी के लिए आप वाट्सप पे हाई करें हम आपको लिस्ट शेयर करेंगे फिर आप ये पोधे हमसे ले सकते हैं उमीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद